पिछले दिवासी वर्षों से 1925 से लेकर आज तक रात्रिय स्वंसिक संग बिना किसी भैके, बिना किसी लोगलानच के, बिना किसी प्रकार का मन में अन्य कोई स्वार्थ का भाव रखे में लगातार साधेना कर रहा है मन में सवाल होता है कि क्यों कर रहा है साधेना, क्या सपना है रात्रिय स्वंसिक संगे का, क्या हांसिल करना चाहते हैं, क्या प्राप्त करना चाहते हैं तो पुझ ने, डॉक्टर हेज गेवार ने जब रात्रिय स्वंसिक संगे प्रादंब किया, सभी से अपने देश के इदियात के बारे में, अपने समाज की अबस्था के बारे में, बहुत गहरा विश्ट्लेशन विवेचन किया और उनों ने कहा, 1200 साल की गुलाबी के कारण के यह रात्र अपने कोई भूल गया है, तुभारा स्वय क्या है, स्वत्व क्या है, स्वाभी मान क्या है, अस्मीता क्या है, रात्र के नाते से हम कौन है, समाज के नाते से कौन है, इसको हम भूल गये हैं और जब कोई देश कोई समाज अपनी आपको भूल जाता है तो सब प्रकार के कटों में से उसस को गुजरना परता है एक लंबी परादीलता का काल खंड उसको भूगना परता है सब प्रकार का अपमान सेहना परता है इसमें डॉक्तर जाब ने कहा हम रात्रे सोसेक संग के मात्यम से देश का स्वाभिमान जगाने की कोचीद करेंगे हम कैसा भारत निर्बान करेंगे तो एक स्वाभिमानी भारत निर्बान करेंगे ये जब डॉक्टर साथ ने का तो उस समय लोगों को बात समझ में नहीं आती थी ये संग के लोग हिंदू राक्टर क्यों बोलते हिंदू क्यों बोलते हिंदुत्व क्यों बोलते आज भी अनेक लोगों को ये बात समझ में नहीं आती पर किसी भी देश का, किसी भी सबाज का प्रान किसमे होता है मैं साजा कुछ साल पहले की घटी भी घटना का उधारन देना चाहता हूँ कुछ साल पहले अमरीका में दो वाईयानों ने टक्कर मारकर वहां के वर्ल्ड ट्रेट टावर को ध़त्त कर दिया अनोगी घटना थी, आज चरे चकित करने वाली घटना थी अमरीका जैसा शक्तिशाली रात्र उस पर कोई आक्रवन करके उसकी ट्रेट टावर को नट्ट कर दे तो बड़ी हतासा जाकता हो गई निराशा आगे, भगदर मच गया अमरीका के लोगों को नगने लगा, अब अमरीका बचेगा नहीं, अमरीका नक्त हो जाएगा और इसलिए ऐसे निराशा के वातावरण में वहाँ एक बहुत बड़े प्रफसर है, प्रफसर सेमोल हंटिंग्टन उनकी एक पुस्तर दुनिया में बहुत प्रसिद्य हुई, क्लैश ओव सिवलिजेशन उन्होंने का अज मेरे देश को क्या हो गया है, मेरे रात्रवाशियों को क्या हो गया है तो उनके मन में ये सवाल आया, अमरिका का रहना या नए रहना, समाज का जिंदा रह जाना तो समाज का मर जाना, इसका मतलब क्या होता है तो उन्होंने अमरीका के लोगों को प्रस्ट पूचा, तुम अपने आपको पहचानतो नो, तुम कौन हो, तुमारा स्वत्व क्या है, तुमारा स्वरूप क्या है, इसको पहचानना चाहिए, तुम्होंने प्रस्ट उपस्तित किया, हूँ आरवी, हम कौन है, हम अपने आप को नहीं पैचानेंगे और इतनी सी डर करके अमरीका लट हो जाएगा ऐसा मन में भाव लाएंगे अपने को पैचाने के बिना तो अमरीका में बड़ी भैस हुई अने तरह के सवालों के जवाब आए उन सब जवाबों को इकठा करके प्रोफसर सेंवल हंटिंग तर ने एक प अमरीका होने का मत्तब क्या है और उस पुत्तक में अमरीका होने का मत्तब क्या है अमरीका का स्वत्व क्या है इसका जवाब देते हैं उन्होंने कहां अमरीका का मत्तब होता है वी आर इंग्लिस स्पीकिंग एंग्लो सेक्शन प्रोटेस्टन कुल्चर ऐसा जवाब दिया अमरीका का अर्थ है अंग्रेजी बोलने वाले अंग्लो सेक्षन जाती के और प्रोटेस्टन संस्कृती को मानने वाले लोग इसका मतलब अमरीका है और इसलिए उन्होंने कहा जब तक अमरीका की धर्दी पर प्रोटेस्टन संस्कृती को मानने वाला एक भी रेक्टी चीव अमरिका किसी भी आतन की गतिवीदियों से नट्ट नहीं हो सकता और उस संस्कृति के भाव के कारण से अमरिका के मन में उच्छा जब गया अगर अमरिका की धर्थी पर खड़े ओकर वो यह पूस सकते हैं हूआर भी अगर हिंदू साम के धर्थी पर खड़े ओकर यहीं सवाल इमादरी से हम अपने आपसे करेंगे खमकोन है तो जिवात क्या मिलेगा हम हिंदु राक्ट हैं, हम हिदुत्व हैं, हम हिंदु हैं, हम हिंदु संस्क्रचिक को मानने वाले हैं, वैदिक काल से वेदों से लेकर अब तक अपने पुरुखों ने, अपने महापुर्शों ने, अपने मनीशियों ने, जो हमको संस्क्रचिक जीवन मुल्ले दिये, जित जब तक उस धार्म और संस्क्रशी को मानने वाले लोग हिंदुचान की धर्टी पर जीरित हैं। हिंदुचान को कोई नट्य नहीं कर सकता। पर दुरुबाद ये क्या हुआ। दिरे दिरे लोगों के मन से ये हिंदु का भाव, हिंदुत्व का भाव, धर्म का भाव, संस्क्रशी के बात ये समाथ से कर दी गए। इसकी बात करने वाले लोगों को कहा ये तो कमीन है। ये तो तंग दिल के लोग हैं ये तो छोटे लोग हैं तो देश का स्वाभिमान इसके काड़न से सोता गया इसलिए डॉक्टर रेज देवाद ने हिम्मत से कहा हम देश के अंदर फिर से अपने जीवन मुल्यों के प्रती अपने गरंचन के प्रति अपने स्वाभिमाली भारत खड़ा होगा इस वाभिमाली भारत के निरबान में राट्रे ये सुन्सेश्थन उन्यासी साल से लगासार प्रियत्न कर रहा है एक अच्छा उसर आया है एक बदल और परिवर्तन लोगों के मनों में आने लगा है अब लोग मानने लगे हैं ये धर्म की बात करना दखिया लूंची नहीं है सल्वकति के बात करना पिछड़ा पन का जोगतक नहीं है इसी के आधार पर देश खड़ा होगा ये बात मानने लगे हैं अपने जितने भी महापुर्श होगे सबने यही का हिंदुस्टान का प्रान किसमे है हिंदुस्टान की आत्मा किसमे बस्ती है तो धर्म में बस्ती है धर्म अगर हिंदुस्टान की धर्ती से निकाल दिया जाएगा तो हिंदुस्टान हिंदुस्टान नहीं रहेगा पर दुरुबाद किसे जिनके हातों में नेत्रत्व आया उन्होंने हमको क्या पढ़ा दिया क्या सिखा दिया किया बता दिया कि हमको धर्म निर्पे एक सदेश चाईए यानि धर्म वाला धर्मिक देश नहीं चाईए इसलों आज आवशक्ता इसबात की है कि देश के भीतर धर्म के संबद में गौरों का भाव निर्भान करने की कोशिथ करना चाईए महर्शी अरविंद जब अलीपुर की जेल से छूट करके बाहार आये थे अब महर्शी अरविंद तो उठ जमाने के क्रांतिकारी थे स्रेथ मनीशी थे, बड़े विद्वान थे, बहुत अध्येता थे इंग्लेंड में जाकर उन्होंने पढ़ाई की थी ऐसे महर्शी अरविंद क्रांतिकारी घटना के कारण से जेल में बंद कर दिये गे और जेल से जब छूट कर आये, तो उनके स्वाधत का एक बड़ा समारो किया गया स्वाधत के समारों में महर्शी अरविंद को बोलने के लिए खड़ा किया और उनोंने का देखो, जेल में रहते रहते मुझे भगवान कृष्ण ने दर्शन दिया और उनोंने का अरविंद दब तुम चूट कर बाहर जाओं, तो मेरा संदे सुनाना देश की जनता को आज मैं अपना भाषर नहीं दे रहा हूं बगवान कृष्ण ने जेल में रहते वे मुझे संदेश सुनाने के लिए जो कार वो संदेश देना हूँ क्या कहा अरविंदन ने? अरविंदन ने कहा तो देखो हिंदुस्तान और धर्म ये दोनों एक ही बात है देश की महिमा बढा देता है धर्म की महिमा बढाना इसे आने वाले समय में ये हिंदुस्तान के लोगों बगवान कृष्ण का हम सबको ये संदेश है इस देश में धर्म का प्रचार करना धर्म पर आप्था जगाने का काम करना सबी जाकर हिंदुस्त्तान खड़ा होगा ये महिरशी अर्विंद ने कभी कहा था उनी विचारों को लेकर राट्रे सुंसेक संग्र इधरम और संस्क्ति के आधार पर स्वाबी बाली भारत ये खड़ा करने का प्रेस्ट कर रहा है पर केवल स्वाबी बाली भारत खड़ा करने से तो देश की उन्नती नहीं होती हैं तो इसने दूसरी बात जो राट्रे सुंसेक संग्र चाहता है एक शक्ति साली भारत खड़ा करना चाहता है इतने वर्षों तक स्वतंत्रता मिलने के बाद में भी दुनिया के मानचित्र पर भारत का एक शक्ति स्वरूप खड़ा नहीं हुआ हम शक्ति की उपास ना करने वाले लोग हैं पर चोगे चोगे देश हमको धमकाते हैं कोई भी गुस्पेट कर लेता है कोई भी आतनकवादी गुति आता है बंबे में अटेक कर लिया अपने देश के पड़ोश के छोटे से चिन्वी से देश के लोगों ने चाइना ने इतनी बड़ी मात्रा में अपने देश की जमीन पर कफजा कर लिया कौता सोचंत्र है और पिर क्या पड़ाया गया हम तो शांती को मानने वाले लोग हैं इतने परवानों बंब का विस्कोद नहीं करना चाहिए सेना नहीं रधनी चाहिए शक्त्र नहीं रधना चाहिए इसकी ट्रेनिंग देने की जरोज क्या है और इतने उस भाव के कारण से उस कमजोरी के कारण से 1922 में चीन में भारत पर आश्करमन कर दिया और भारत की बहुत सारी जमीन को कभजा करके ले गया इतने रात्रिये सोंसे संग का ये मानना है दुनिया में उसी की बात मा जाती है आपके सिद्धांद कितने ही उचे होंगे बाते कितनी बढ़िया होगी पर कोई आपकी बात मानने वाला नहीं है अगर शक्ती का संचे नहीं क्या शक्ती संपना नहीं हुआ इतने रात्रे सोंसे संगने का हम शक्ती साली भारत बनाना चाहते हैं हम कमजोर भारत न आकर्मन करने की हिम्मत भी करें, ये हिंदु स्तार जैसे बड़े देश की देश सुपीकाय नहीं होना चाहिए, सब प्रकार से व्यक्ति-व्यक्ति के मन में शक्ति का भाव जगाएंगे, पुरॉशार्स का भाव जगाएंगे, राटर की खातर शक्ति को घरा करेंगे, जब राक्रेव संवसेक संव्षक्ति की बात करता है, तो लोग कहते हैं, यह हिंसा में विश्वाथ करते हैं, यह शांती प्रिये लोग नहीं है, यह धंगा बजाश्वाथ में विश्वाथ करते हैं, नाधान लोग ना समझ लोग जो राक्ष्ट्रेव सों सेख संग की शक्ती उपासना को नहीं समझते वो इस प्रकार की नाधानी पूर्ण बात करते हैं हिंदुस्दान का इतियाद तो क्या बताता है हम जिन भी देवी देवताओं की पूजा करते हैं हमारा कोई देवी देवता अर्षा नहीं है जिसके हाथ में शत्र ना हो शत्र और शात्र दोनों की पूजा किये पर हम कैसी शक्ती की पूजा करते हैं हम राक्षची शक्ती की पूजा नहीं करते हैं हम देवी शक्ती की पूजा करते हैं सक्ति शाली तो रावन भी था और सक्ति शाली राम था, हमने अपना आजस कितको माना, राम को माना, रावन को नहीं माना, सक्ति तो युद्ध करा कोशल तो दूर्योधन भी था, कौरव भी था, पर हमारे सक्ति के आजस दूर्योधन और कौरव नहीं है, हमारे सक्ति के आज पर आमने कंस की पूझा नहीं की अमने करश्न की पूझा की इतने राष्ट्रय औसे संघ जिस प्रकार का स्षक्ति साली भारत बनाना चाहता है उस देविये शक्ति वाला बनाना चाहता है भारत ताकतवर होगा तो इसका मस्दब एग दुनिया का कोई भी बड़ा देश चोटे देश को दवा नहीं सकेगा, मेरे वह का लाने का हम दुनिया में प्रियक्त न करेंगे, इतने शक्ति शाली भारत निर्बान करना चाहते हैं, इस दूसरी बात संगने प्रारंब से कहीं, पर शक्ति की उपासना भी हो गया, धर्म और संस्क्रति के प्रती गौरों भी चट गया, पर देश की सब प्रकार की उन्नती तो इसले नहीं होती, इसले तीसरी बात राट्रे संसेक सगने देखा, हम स्वाव लंबी, संपन, संब्रद्ध्य शाली भारत बनाना चाहते हैं, अपने देश में आज भी 40-30 भी लोग गरीबी की रेखा के नीके रहते हैं, जो जो उनकी रोटी नहीं मिल पाती, तन जकडे के लिए कपड़ा नहीं है, सरपर छत नहीं है, ऐसे गरीब देश भारत को बनाये रखने के लिए आजादी के लड़ाई लड़ेगे ही तीका, तो आजादी के लड़ाई लड़ने वाले लोगों के मान में एक फप्न था, अंग्रे जो ने हमको लूटा है, अंग्रे जो ने हमारा शोचन किया है, विदेशी कंपनिया माल लूट करके हिंदुस्तान से ले गई, हिंदुस्तान का कच्चा माल ले गई, हिंदुस्तान के बजार पर कपड़ा करके मन मारे दामों पर अपनी विदेशी माल को बेचते इसलिए हमने स्वतंत्रता हसिल किए और इतली स्वतंत्रता के आदार पर कि whenbirth book वनाएं गरिमी मिटाएंगे बेरोजगारी मिटाएंगे विशंता मिटाएंगे सब प्रकार से अपना देश फिर से सोया कि चरिया वाला देश होना चाहिए इतने संम्रद्दशाली स्वावलं भी बारत मिरबान करने के लिए हम काम कर रहे हैं। दूसरे देशों पर आवलंबित होकर केवल मात्र विदेशी निवेश के आदार पर कोई दुनिया का देश स्वावलं भी नहीं बना करता है। अपने पुर्शांस के आधार पर और अपने नौजवानों के परिश्रम के आधार पर अपने देश के संसादनों के आधार पर हिंदुस्तान की तस्वीर बदेंगे, हिंदुस्तान को नंबर एक का देश बनाई लिए, हो भी रहा है, हिंदुस्तान थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ने लगा है ये तो गलत नीतियों के कारण से इंदुस्तान बहुत वर्षों पहले दुनिया का नंबर एक का देश बन जाना चाहिए था वो नहीं बन पाया इन नीतियों को वदलने की जरूत है दिशा को वदलने की जरूत है और इसले स्वाभि माने वाली शक्तिसाली वाली, सम्रद्ध शाली वाली, स्वावलम भी बनाने वाली ऐसी नीतियों का नर्मान होना चाहिए और विक्ति-विक्ति के मन में ये भाव जगना चाहिए, मैं देश के लिए काम करूँगा, समाज के लिए काम करूँगा, मैंने जो कुछ पढ़ाई, लिखाई, प्रात्य की जो योग्यता हसिल की किसके लिए की है, देश के काम में लगाऊंगा, देश की सरत्की के काम में लगाऊंगा, ऐसा विक्ति-विक्ति के मन में भाव जगता है, तो भारत में इंटेलेक्ट्छों की कमी नहीं है, भारत में सतनी शियनों की कमी नहीं है, भारत में संसाजनों की कमी नहीं है भारत में जितने प्रकार के प्राकर्तिक साजन है भारत के खजानों में जितने प्रकार के खनित पदार्श है दुनिया के किजी देश्ट भी नहीं है इतने राश्ट्रिय संसिक संगने प्रारंब से ये का हम देश को संपन्ना देश्ट बनाएंगे संब्रद् पनाने चाहते हैं आप संकट क्या है अपने देश में रोज अख़वार का पन्ना उठाते हैं और हम क्यां दिख्या देखते हैं यह अप्ट्याचार हो गया यह अनाचार हो गया यह किसी को भरे बजार में लूक्ष लिया गया है ATM में डाता डाल दिया बेंकी के गाड़े को लूट करके ले गए भरे बजार में किसी दुकंदार की हत्या करके उसका फैसा लूट ले गए कोई किसान कोई गाउवाला गाउव से गुजर रहा था उसकी हत्या कर दी गई तो कुल मिला करके अपने देश में अत्याचार हैं घठ रही कोई रहें गई है भलातकार की कैसी घठना आ रही करी अकबारों में आप लोगों ने पड़ा होगा जिन मावहिनों का बच्चियों का भलातकार हुआ 40% बलात का परोसियों ने किया, जानकार लोगों ने किया, फरचित लोगों ने कहा कि सीता सावित्री का गेश है, हम मा बहिन को पहित्र रिस्ते के आदार पर देखने वाले गेश है, हमारे देश में ऐसे घत्ताइं गते रही है, इसको बज़रना पड़े था, कारण क्या है, संसकार नहीं रा, सिखाये नहीं गया, बताये नहीं गया, समझाये नहीं गया, माताओं को, बहिनों को, मैलाओं को कि रट्टी देखना चाहिए, हमने तो कहा था था न, मात्रवत परदा बेश है, माता का संबोजन पवित्र संबोजन है, बहिन का संबोजन पवित्र संबो इतनी बड़ी मात्रा में अपने देश में पैदा हो गया और काला देश में पैदा ही नहीं हुआ इहां से काला धन विदेशों में बेतिया गया तो देश तो गरीब रहेगा ना परिशर्ण सो बहुत किया मैनत तो बहुत किया कमाई सो बहुत कि पर संस्कार नहीं दिया, धन आ गया, धर्म नहीं सिखाया, संद्रत्ती आ गया, संस्कृती नहीं सिखाई, प्रगती की बास्चों की, डवलप्मेंट की बास्चों की पर परमपरा नहीं बताई, इतने राट्रे सों सेक्संग ये संग की शाखाओं के मात्यम से, छोटे छोट प्रामालिक्टा का देश्यवक्ति का अपने देश के सामाजी की व्यवस्थाओं को ठीक और जुरुस्च करने का संस्कार जगाना चाहते हैं अगर कन्या पैदा हो यही ना इसके लिए अपने देश में कन्या भूर्वस्थ्याओं का रेशों पहुत बढ़ रहा है इसे जेंडर रेशों का सवाल खड़ा हो गया है बालकों की संक्या जादा और बालिकाओं की संक्या कामे कौन सा चैश बनाना चाहते हैं जहेज के लिए निला में हो रही है घरों में और परिवारों में जहेज के कारणों से रोज हत्याइं की जा रही है इककु संसकारों का परणाम है बड़े छोटे के प्रती आदर का वाव, सद्धा का वाव, यह समाक्त होता चाला जा रहा है इतले राट्रिय संसेक संगर के मात्यम से हम देश के लोगों को, देश के नोजवान लोगों को संगर शाखाओं के मात्यम से देश वक्ती का संसकार देते हैं प्रामानिक्ता का संस्कार देते हैं, इमांदारी का संस्कार देते हैं, मिल चूल करके चलने का संस्कार देते हैं, अनुशासन का संस्कार देते हैं, अनुशासनी नहीं रह गया है, इतले संस्कारी भारत निर्बान करना ये भी रात्रिय सुनसेक संगरे अपने सामने एक भारत हो तो ही सब चारों चीजों के उजतने के बार सब से वड कि आवस्षकता है 就 कि समर्ण और संगधित भारत कि बारत म सपमारे है पर हमारे देश में ग्ञान की कम委 Holy So ड़ेंदूस्तान की पहले कोती दुनिया में हिंदुस्तान में दीवें वह भड़े मनीशी हो बड़ेभी गान विच्छान की देश में कभी नहीं है थीर पी हिंदूस्तान क्यों लुट सारा हिंदूस्तान क्यों कि topodor हिंदुस्तान में शक्ति शाजियों की कमी है क्या पराद क्रमियों की कमी है क्या अमेरे जब वोलवार में लड़ने के लिए गए तो अमेरे जोने अपनी फोज में सबसे आगे हिंदुस्तान के सैनिकों को रखा था कि उन्होंने पैचाल लियाता है यंदुस्तान का सैनिक कभी भी पीठ पर बोली नहीं खाता है युद्द के मैदान में रणांगन में सीधा शत्रू से भिड़ जाता है या तो जीत कर आता है या फिर वहां शईद होकर आता है पीठ नहीं दिखाता है कमजोर नहीं हो प्रणांगन में दोनों हाथों में तन्वार लेकर के लड़ता रहे दुनिया के एकियास में ऐसे बहादुरी का कोई उधारन नहीं मिलता फिर क्या हो अगरवत ज्ञान की कमी नहीं बहादुरों की कमी नहीं धंदोलत की कमी थी क्या पैसे की कमी थी क्या तो इंदुस्तान करने का सभवाब संगतन का सभवाब ये चुक गया था ये कम्जोर पड़ गया था एक दूसरे की बुराई करने में एक दूसरे की टांकृचाई करने में आप गडिती और इसलिए इसका वरण करते हैं अपने इक संस्तक्त के विद्वान विद्या विवाद आए, धनम्मद आए, शक्ति परेशं परफीडन आए। अगर आपके पास अकल है, अगर आपके पास विद्या है, अगर आपके पास ज्यान है, तो अपने देश में हजारों लाखों की संक्या में बगर पड़े निखे लोग में, आप अपने ज्यान को उनको ज्यान देने में लगाई। धन है आपके पास में, तो दान में लगाई। गरीबों के उत्थान में लगाई। सेवा के काम में लगाई है, और दाकत आगई है, तो परेशाम परफीडन आए। दूसरों का कख्ट दूर करने में लगाई। ये भारत का उधारन रहा है। इतने रात्रे सुंसेक संगे, छोटे-छोटे करेकमों के माद्यम से, संग की शाखा के माद्यम से, सुंद्कों को साथ देश का काम करने का संसकार देता है। तो एक संग में लगाई खड़ा करेगी। जाती, मत, पंत, संप्रदाय, भासा, अक्षे, इसके कार्णी चे रोज संगर सो रहे हिंदुस्तान में। तो इन भेदों से उपर उठ करके संपून भारत मेरा है। छोटी जाती और ब हम भारत माता की जय बोलते हैं, भारत माते सब पुत्रों पुत्रिया हैं, तो समान हैं, सब बराबर हैं। और इसले राट्रे संसक संगरे का हम व्यक्ति विक्ति के मनवें, ये देश मेरा है, भारत माते हम संतान हैं, भारत की भक्ति करेंगे, भारत के होने के नाते से कोई पेगबाव नहीं है तो एक समरत संगत भारत खड़ा करेंगे ऐसे सपनों को लेकर पिछले उन्यासी वर्षों से राट्रे सुन्सिक संग काम कर रहा है आप में से अनेक लोगों का संगत के काम से संगत के संगत के संगत के शाखा से परिश्याया होगा मेरा आने वाले मानवा अन्यासी काम में 係लीक संग जुन ज्याखा में वाने वाले आने वाले वाले दुनिया और कहरें आने वाली शटाप्ति ये शताथी, हिंदू शताथी, हिंदू रात्र का पुनोरदय होगा, पुनूत्थान होगा, भारत नंबर एक का देश बनेगा, तो भारत को ऐसा फराक्रमशाली, संब्रदशाली देश बनाने के इस अभियान में, आप सब लोगों का सयोग मिलें, इसी दुनेंबर का पुनूत्थावाइबर एक का पुनूत्थान फूशराऊजाँ दोगा उन्पल एक का इसा आश लोगों का पूल की ज़ने दोग बनाने इसांवावाणाली देश लोगों का पुनूत्र